दूसरों ये कहानी है एक पती के सच्चे प्यार और एहसास की मेरे पती पेशे से इंजीनियर है मैं उनसे इस्थेन सोभाव के लिए प्यार क्या करती थी और जब मैं उनके चोड़े कंधे पर अपना सिर जुखाती थी तो मुझे कर्म चोशी और अजीब सा सुकून का हैसास होता था तीन साल प्रेमलाप और अपशादी के दो साल बीच जाने के बाद मुझे यह स्विकार करना होगा कि मैं इससे ठक गई हूँ मैं पहले उसे प्यार करने में जो भी कारण था अब वह मेरे सारी बेचाने का कारण बन गए है मैं एक भावोक महिला हूँ और जब रिष्टे और मेरी भावनों की बात आती है तो मैं बेहस समिंदन सील हूँ मैं रोमांटिक पलो के लिए उसी तरह तरस दिए हूँ जैसे कैंडी के लिए तरस रही एक छोटी सी लड़की मेरे पती मेरे बिलकर विप्रीद है उनकी शमिंदन सीलना की कमी और हमारी शादी में रोमांटिक पलो को लाने में उनकी असमर्थता ने मुझे प्यार की विशे में निराश कर दिया एक दिन मैंने आखिर कार उसे अपने मन की बात बताने का फैसला किया कि मुझे तलाग चाहिए और मैंने हिम्मत करके उसे बताया आखिर को चौकती वे उसने बुछा मैंने कहा मैं ठक गई हूँ दुनिया में हर चीज़ का कोई कारण नहीं होता मैंने कहा वह पूरी रात चुप रहा हर समय हाथ में एक चलती हुई सिगरेट के लिए कहरे विचारों में डोबा रहा इससे मेरी निराशा की भावना और पड़ती गई क्योंकि मैं एक ऐसे आदमे को देख रहे थी जो अपने दूदर्शा को ही व्यक्त नहीं भी नहीं कर पा रहा है भला मैं उससे और क्या ही उमीद कर सकती थी और अंत में उसने मुझसे पूछा मैं तुम्हारा मन बदलने के लिए क्या कर सकता हूँ किसी ने सची कहा है कि किसी के व्यक्तितों को बदलना मुश्किल है मुझे लगता है मेरा उस पर से विश्वास उठना सुरू हो गया था उसकी आँखों में गहराई से देखते हुए मैंने धीरे सोतर दिया मैं तुम्हें एक सवाल पूछती हूँ अगर तुम्हारा जवाब मेरा मन को बदल सके तो मैं अपना विचार बदल दूँगी मान लो मुझे एक पेड़ की चक्टान पर खिला एक फोल चाहिए और हम तुनों को ये पता है कि उस फोल को तोड़ने से तुम्हारी मृत्यू हो जाएगी तो क्या तब भी तुम मेरे लिए ऐसा करोगे उसने कहा मैं कर तुम्हें इसका जवाब दूँगा उसकी इस प्रतिकेरिया को सुनकर मेरे उमीदे धरा शाई हो गई मैं अगली सुबा उठी तो पाया कि वह चला गया है और सामने के दर्वाजे के पास इमेज पर दूद के गिलास के नीचे उसकी खुदरी रिकावत के साथ एक कागस का टुकरा पहा था जो पढ़े जाने पर ये बाते बया करता है एक दिल को छो जाने वाली चिट्थी जिसमें लिखा था प्रिये मैं तुम्हारे लिए वाफ़ोर नहीं तोड़ूँगा लेकिन अगर तुम चाहो तो मैं तुमें इसकी पीछे का कारण बताना चाहूँगा यह पहली पंक्ति पढ़ते ही मेरे तो दिल के हजारों टुकड़े हो गए फिर भी मैंने पढ़ना जारी रखा उसमें लिखा था जब तुम कंप्यूटर का इस्तिमाल करती हो तो तुम हमेशा सौफ्ट्वियर प्रग्राम को करबढ कर देती हो आंत में तुम स्क्रीन के सामने बैट कर रोती हो मुझे अपने उलियों को जिन्दा रखना पड़ेगा ताकि मैं प्रग्राम पुनर इस्तापित करके तुम्हारी कीमती आज़ों को रोक सको तुम हमेशा घर की चाबिया गुमा देती हो इसलिए मुझे दर्वाजा खोलने के लिए अपने पैरों को जिन्दा रखना पड़ेगा ताकि दर्वाजा तोड़कर तुम्हे घर के अंदर ले जा सको तुम यात्रा करना पसंद करती हो लेकिन हमेशा एक नई जगह में अपना रास्ता भूल भी जाती हो मुझे तुम्हे तुम्हे रास्ता दिखाने के लिए अपनी आँखे जिन्दा रखना पड़ेंगे तुम्हे हमेशा एठन होती है जब तक तुम्हारा पीज़ड हर महीने आता है मुझे अपनी हतेलियों को जिन्दा रखना पड़ेगा ताकि तुम्हारी पेट की एठन को सांथ कर सको तुम्हें घर के अंदर रहना पसंद है और मुझे पता है कि तुम अंतर मुखी व्यक्ति हो तुम्हारी बोर्यत को दूर करने के लिए मुझे तुम्हें चुटकुले और कहानिया सुनाने के लिए अपने मुह को जिन्दा रखना पड़ेगा तुम हमेशा कम्प्यूटर और टीवी देखती हो और इससे तुम्हारी आँखों का वविश्य अच्छा नहीं होगा मुझे अपने आँखों को बचाना होगा ताकि जब हम भूढ़े हो तो मैं तुम्हारी आँखे बन सको तुम्हारी सिर के सफेद बाल हो रहे तो उन बालों को चुन सको तुम्हारे नाखोनों को बिना तुम्हें चोट पहुचाए काट सको मैं भी समुदर तट पर तहरते हुए तुम्हारा हाथ पकलना चाहता हूँ जैसे तुम धोप और सुन्दर रेत का आनन देती हो और खुशे में गाना गुरगुनाती हो मैं उसे अपने कानों से सुनना चाहता हूँ इसलिए मेरे कान सिंदा रहने चाहिए जब तुम नहां के निकलती हो तो तुम्हारी भीनी भीनी खुश भूँ करो महसूस करने के लिए मेरे नाफ को जीवित नहां होगा इसलिए मेरे फ्री जब तक मुझे यकीन नहीं होता कि कोई है जो तुम्हें मुझसे ज़ादा अधिक प्यार कर सकता है तब तक मैं उस फूर को नहीं तोड़ूगा और जिस दिन ऐसा कोई आया जो मुझसे ज़ादा तुम्हें प्यार करता हो तो मैं खुशी-खुशी उस फूर को तोड़ लूगा ये पढ़ते ही मेरे आखों में आसो पत्र गिरने लगे और उसकी लिखावत की स्याही धुन्दली हो गई मैंने उसे पढ़ना जारी रखा अब जब तुमने मेरा उत्तर पूरा पढ़ लिया है अगर तुम संतुश्ट हो अगर मैंने तुम्हारे दिल को मना लिया हो तो किरप्या सामने के दरवाजा खुलो योगि मैं बाहर खड़ा हूँ तुम्हारी पसंदीदा ब्रेट और ताजा दूप के साथ मैं चलदी से दरवाजा खुलने के लिए दोड़ी और उसके चिंते चेहरे को अपने हाथों में कसकर पकड़ा और जोड लिया और उसकी बाहों में समा गई अब मुझे पूरा यकीन हो गया था कि कोई भी मुझसे उतना प्यार नहीं करेगा चितना वह करता है और मैंने फूल को नहीं तोड़ने का फैसला किया यही जीवन है और यही प्रेम जब कोई प्यार से घीरा होता है तो उतेजना की भावना दूर हो जाती है और वह उसे सच्चे प्यार को नजर अंदाज कर देता है जो शांती और निरस्ता के बीच में होती है दोस्तों प्यार सभी रूपों में प्रकट होता है यहां तक की बहुत छोटे से छोटे सुक्ष्म रूपों मिली इसका कभी एक मॉडल नहीं होता यहां सबसी निरस और उबाव रूप में भी हो सकता है फूल और रोमांस प्यार का हिस्सा हो सकते हैं पर प्यार नहीं अगर आप सबको मेरी यह स्टोरी पसंद आई हो तो किर्विया मुझे लाइक, कॉमेंट और सस्क्राइब करना ना भूलिए थैंकी सो मच